अभी मैंने आपसे कुछ कहा है मोर्स कोड में। जी हाँ, ये मोर्स कोड है और अगर आपको मोर्स कोड नहीं आता है तो ये वीडियो देखने के बाद आप मुझे बताएंगे कि मैंने आपसे वीडियो की शुरुआत में क्या कहा था। नमस्कार दोस्तों, मैं Abhimanyu Bhardwaj आपका स्वागत करता हूं mybigguide smart class में और इस चैनल पे आपके लिए लेके आता रहता हूं कंप्यूटर और टेक्नोलॉजी से जुड़े हुए ढेर सारे टिप्स और ट्रिक्स और बेहतरीन जानकारियां। तो अगर आप भी कंप्यूटर एक्सपर्ट बनना चाहते हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए, क्योंकि उसी से आपको लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेंगे। तो अब बात करते हैं इस वीडियो की। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ मोर्स कोड के बारे में, जो एक गोपनीय कोड भाषा होती है। जैसे कि इसके नाम में ही है, इसमें कोड लिखा हुआ है और ये एक संदेश भेजने का तरीका है। इस तरीके से आप गोपनीय भाषा में संदेश भेज सकते हैं। तो ये वीडियो पूरा देखिएगा, आपके ज़रूर काम आएगा। दोस्तों, समय-समय पर संदेश भेजने का तरीका बदलता रहता है। पहले किसी और तरीके से भेजे जाते थे, आज किसी और तरह से भेजे जाते हैं। लेकिन जब बात हो गोपनीय संदेश भेजने की, तब एक कोड भाषा को बनाया जाता है जिससे केवल वही व्यक्ति उसको समझ पाते हैं जिन्होंने वो भाषा सीखी होती है। लेकिन कभी-कभी ये उन लोगों के काम भी आ जाती है जो लोग आपस में बातचीत नहीं कर पाते हैं। इसी तरह से मोर्स कोड का जो आविष्कार था वो दूसरी वजह से हुआ था, लेकिन आज ये और बहुत सारी चीज़ों में काम आ रही है। वो कहते हैं ना कि आवश्यकता ही आविष्कार की जननी होती है, तो यही बात लागू होती है मोर्स कोड पे। टेलीफोन के आविष्कार से 36 साल पहले की बात है, जब जो कम्युनिकेशन था वो चिट्ठियों के माध्यम से किया जाता था। अमेरिका के एक वैज्ञानिक थे सैमुअल मोर्स। बात 1825 की है। वो वॉशिंगटन डीसी शहर में थे और उनके माता-पिता न्यू हेवन शहर में, जिनकी दूरी लगभग 500 किलोमीटर थी। किसी बीमारी की वजह से सैमुअल मोर्स की माता का देहांत हो गया और वहाँ से उनके पिता ने उनको एक चिट्ठी लिखी। वो चिट्ठी सैमुअल मोर्स के पास पहुंची। सैमुअल मोर्स तुरंत अपने घर के तरफ निकले, लेकिन जब वो घर पहुंचे तब तक उनकी जो माता जी थी उनका अंतिम संस्कार किया जा चुका था। इस घटना से सैमुअल मोर्स बहुत आहत हुए और उन्होंने सोचा कि कम्युनिकेशन का कोई ऐसा साधन होना चाहिए जिससे तुरंत जो सूचना है वो किसी व्यक्ति तक पहुंचाई जा सके। तो बस यही घटना थी जिससे उनको लगा कि हाँ, मुझे कुछ ऐसी चीज़ बनानी है जिससे जो संदेश हैं वो तुरंत के तुरंत पहुंचे जा सकें। सैमुअल मोर्स ने 1836 में एक ऐसे प्रोजेक्ट पे काम करना शुरू किया जिसमें इलेक्ट्रिक करंट द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान पर तारों के माध्यम से जो संदेश है वो पहुंचाया जा सके। अब तारों के माध्यम से संदेश तो पहुंचा दिया गया, लेकिन दूसरे छोर पर क्योंकि इलेक्ट्रिक थी, इलेक्ट्रिक करंट के द्वारा ये संदेश पहुंचना था और इलेक्ट्रोमैग्नेट का इस्तेमाल होना था, तो वहां पे सिर्फ बीप की साउंड पहुंची। अब किसी बीप की साउंड से कैसे बात की जा सकती है, तो यहाँ भी एक झंझट हो गया।
तो उन्होंने किया क्या कि वहाँ पर उन्होंने कोड बनाया और इस कोड को नाम दिया गया मोर्स कोड। अब यहाँ पर हर संदेश के लिए एक बीप की साउंड होती थी। यहाँ पर जो लंबी बीप थी उसको डैश बोला गया और जो छोटी बीप थी उसको डिट बोला गया। तो ये डिट और डैश की जो भाषा थी ये मोर्स कोड कहलाई। अब ये डिट और डैश का जो पूरा कॉम्बिनेशन था ये पूरी अंग्रेजी वर्णमाला के लिए तैयार किया गया। इसमें मिनिमम कॉम्बिनेशंस की संख्या एक थी और मैक्सिमम कॉम्बिनेशन की संख्या चार थी। यानी सबसे छोटा जो मोर्स कोड है वो है एक डॉट वाला यानी ई। यानी ये डिट और डैश के जो कॉम्बिनेशंस थे ये मैक्सिमम चार हो सकते थे और मिनिमम एक हो सकते थे। इन सभी कॉम्बिनेशंस को मिलाकर अंग्रेजी की पूरी वर्णमाला तैयार की गई और दोनों छोरों पर जो टेलीग्राफ मशीन थी वो लगाई गई। एक छोर से टेलीग्राफ मशीन द्वारा संदेश भेजे जाते थे और दूसरे छोर से टेलीग्राफ मशीन द्वारा वही संदेश रिसीव किए जाते थे। इसके बाद इनको एनकोड किया जाता था और पता लगाया जाता था कि भेजने वाले ने क्या संदेश भेजा है। लेकिन ज़रूरी ये था कि आपको मोर्स कोड की जो भाषा है वो पता होनी चाहिए। अब यहाँ पर एक रोचक तथ्य मैं आपको बताता हूँ। अगर आपने नोकिया का पुराना वाला फ़ोन इस्तेमाल किया हो तो उसमें जब मैसेज आता था ना, उसकी जो रिंगटोन थी वो असल में एक मोर्स कोड था जिसमें लिखा हुआ था एसएमएस। तो आप ज़रा सुनिए। तो सुना आपने, नोकिया की जो रिंगटोन थी उसमें जो एसएमएस की टोन थी वो मोर्स कोड थी। वहाँ पर मोर्स कोड का मतलब था एसएमएस। तो अगर आपकी भी रुचि है मोर्स कोड सीखने में तो मैं यहाँ पर आगे इस वीडियो में अंग्रेजी वर्णमाला के सभी मोर्स कोड्स आपको बताने वाला हूँ और आशा करता हूँ कि ये मोर्स कोड की जो जानकारी है आपको बहुत पसंद आएगी। आशा है दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए कि वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आपसे क्या कहा था। हम हमेशा आपके लिए ऐसी वीडियो लेकर आते रहेंगे। जय हिंद, वंदे मातरम।